नमस्कार दोस्तों, राधे राधे सभी को। तो एक शॉर्ट वीडियो सभी कैंडिडेट्स के लिए जो 2024 को टारगेट करने वाले हैं। आप लोगों को मैं एक इफ़ेक्टिव वे बताने वाला हूँ पढ़ाई करते समय जो आपकी एफिशिएंसी को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर देगा, ठीक है। साथ ही साथ आपको एक आइडियल मैं studyhours भी बताऊंगा कि कितने घंटे एक आइडियल कैंडिडेट को पढ़ना चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले सभी से रिक्वेस्ट है, सेशन पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करना ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है जी। तो सबसे पहले studyhours की मैं बात कर लेता हूँ। रफली टेन आवर्स के अराउंड का आपका studyhours होना चाहिए अगर आप फुल टाइम एक एस्पिरेंट है तो। और अगर आप दस घंटे नहीं पढ़ रहे हैं तो पता नहीं, मुझे नहीं पता आप क्या कर रहे हो, क्योंकि दस घंटे आराम से इंसान निकाल सकता है। और टेन आवर्स वो इफेक्टिव स्टडी। अब टेन आवर्स को आप इक्वली, जैसे कि इनिशियली आप स्टार्ट कर रहे हो, एक बिगनर लेवल पे हो, तो तीन सब्जेक्ट में आप तोड़ दोगे। ऐसा है कि सर नहीं, हम थोड़े से एडवांस लेवल पे हैं, तो आपको फिर चार सब्जेक्ट में, क्योंकि जनरल अवेयरनेस भी उसमें इंक्लूड हो जाता है, उसमें आप चार या पांच पार्ट में भी इवन तोड़ सकते हो, क्योंकि उसमें आप प्री की भी प्रैक्टिस साथ कर रहे हो, उसमें बीच में कभी कभी आप सेक्शनल मॉक्स भी लगा रहे हो, तो वो फोर टू फाइव पार्ट्स में टूटता है फिर। बट अगर आप इनिशियली स्टार्ट कर रहे हो तो फिर आप तीन सब्जेक्ट में तोड़ते हो, इंग्लिश, रीजनिंग, क्वांट्स, क्योंकि इनिशियली आप कंसेप्ट और अपने सिलेबस कंप्लीट करने पर ही फोकस कर रहे हो। तो जिस भी स्टेज पे आओ अकॉर्डिंगली आप टेन आवर्स की मिनिमम studyhours आनी चाहिए। अब कोई बच्चे ये भी पूछते हैं कि सर सुबह जल्दी उठूं, रात को पढ़ूं, जो आपके लिए ज़्यादा आइडियल रहे, आप दोनों चीज़ें ट्राई करके देख सकते हैं। आपके लिए जो टाइमिंग सबसे ज़्यादा आइडियल रहे वो रहे। किसी को ऐसा है कि नहीं सर दोपहर में थोड़ी नींद आती है, तो दोपहर में ले लो यार, नैप ले लो, अच्छी पावर नैप बोलते हैं। उसके बाद पूरा माइंड जो होता है ना रीसेट हो जाता है। मैं भी लिया करता था, मतलब उस टाइम नहीं लिया करता था, बट अब जैसे कि आप लोगों को पढ़ाता हूँ, क्लासेस वगैरह लेता हूँ, तो आफ्टरनून में मैं भी नैप लेता हूँ फोर्टी फाइव मिनट्स के अराउंड की, जिससे कि माइंड फिर से रीसेट हो जाए पूरा, एकदम फ्रेश लगता है उठने के बाद। तो वो भी आपको लगे तो वो कर सकते हो। बाकी आपका रात का टाइम, जैसे मैं रात के टाइम पढ़ना ज़्यादा प्रेफर करता था, सुबह मैं दिन में फिर लेट उठता था काफ़ी, पर मेरे लिए वो आइडियल टाइम रहता था, उस टाइम मैं सबसे ज़्यादा इफेक्टिवली पढ़ पाता था। आपको अगर दिन का टाइम लगे आप दिन का करो, जो भी आपको बेहतर लगे, पर टेन आवर्स के इफेक्टिव स्टडी चाहिए। दूसरा आपको मैं मेथड बता रहा हूँ पढ़ने का। आपकी जो शिफ्ट्स रहे ना वो थोड़ी सी लंबी शिफ्ट्स रखो, मतलब एक एक घंटे की पढ़ाई की शिफ्ट्स मत रखा करो, दो दो ढाई ढाई घंटे के अराउंड की शिफ्ट्स होनी चाहिए। इससे क्या है, एक तो अपना मेंटल स्टेमिना, एक अपना मेंटल एंड्योरेंस बनता है, क्योंकि हमारा पेपर भी जो अपने मेंस का फाइनली देंगे वो दो घंटे का, ढाई घंटे का, तीन साढ़े तीन घंटे तक का होगा। इतने लंबे समय तक अपने को लगातार माइंड को वर्क पे रखना है, तो उसकी आदत अपने पहले से डालें, ठीक है जी। और इतने जब आपने पढ़ने बैठ रहे हैं ना, इस बात का खास ध्यान रखें कि जो जैसे कि काफ़ी बच्चे मोबाइल से पढ़ते हैं, जो बच्चे मोबाइल से पढ़ते हैं उनके लिए ये सजेशन रहेगा कि बाकी जितने भी ऐप्स वगैरह हैं, जितने भी हैं, उनकी नोटिफिकेशंस बिल्कुल बंद करके रखें, बिल्कुल बंद करके रखें। अगर अवॉइड नहीं कर पा रहे, मस्ट है कि सर रखना ही रखना, अगर नहीं है मस्ट तो या तो उसे फिर डिलीट कर दें आप, ठीक है। नहीं है डिलीट नहीं कर सकते, जैसे टेलीग्राम वेलीग्राम तो पढ़ाई के भी काम के आते हैं बच्चों के, तो वो रख सकते हैं। बाकी जो चीज़ें हैं वो सब आप डिलीट करके रखें, नहीं तो एटलीस्ट नोटिफिकेशन सभी के बंद होने चाहिए। अब जो बच्चा मोबाइल से पढ़ता नहीं है, लैपटॉप से पढ़ रहा है, कंप्यूटर से पढ़ रहा है, तो उनको मैं सजेस्ट करूंगा कि फ़ोन को एयरप्लेन एयरप्लेन मोड में डालो, डाल के ड्रॉर में डाल दो, ड्रॉर में डाल के छोड़ दो, अलग अलग से साइड में एयरप्लेन मोड में डाल के, और पढ़ाई करो सिर्फ अच्छे से उस टाइम, ठीक है जी। ये जो बच्चे तो मोबाइल से नहीं पढ़ते, मोबाइल से जो पढ़ते हैं सारे के सारे जितने भी आपके ये डिस्ट्रैक्टिंग ऐप्स वगैरह जो भी है, इंस्टा हुआ, व्हाट्सएप हुआ, यूट्यूब वगैरह हुआ, ये सबको एकदम आप यूट्यूब वगैरह को तो डिलीट ही कर दो, मतलब जिस टाइम पढ़ रहे होते हो, या फिर उनका बिल्कुल नोटिफिकेशन बंद कर दो कि किसी प्रकार का कोई पढ़ते टाइम वो डिस्ट्रैक्शन ही ना आ पाए। इसका इनिशियल आपको करना थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा, बट विद टाइम आप जैसे ही एक्वायर कर लोगे, सर्टेन दिन तक अगर कर पाते हो तो बहुत ही एक अच्छी अपने अंदर हैबिट आप कल्टीवेट कर दोगे और ये लॉन्ग टर्म में बहुत हेल्पफुल जाएगा, ठीक है जी। तो अपने ने दो तीन पॉइंट्स की बात की, वो तीनों पॉइंट्स को इंप्लीमेंट कीजिए। I am sure कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्प होगी। जाने से पहले जितने बच्चे भी 2024 को टारगेट कर रहे हैं, मैंने अपने साइट और ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाला है, आप एक बार विजिट ज़रूर कीजिएगा। हमारा जो एनुअल सब्सक्रिप्शन है वो अभी मात्र 1750 रुपये का पड़ रहा है, जिसमें आपके ऑल ओल्ड कोर्सेज और अपकमिंग जितने भी न्यू कोर्सेज है सब इसमें इंक्लूडेड है। और हमारा जो मेन फोकस रहता है वो मेंस रहता है। आप यूट्यूब पे देख सकते हैं, हमारी जो एम थ्री वाली प्लेलिस्ट है ना, वो आप एक बार चेक कीजिएगा। चेक करके आप रियलाइज़ करेंगे कितना अच्छा कंटेंट है मेंस का, और आप सोच लीजिए पेड में कितना अच्छा फिर हम करवाएंगे, और रेगुलरली करवाते हैं और इतना सारा कंटेंट आपको करवाया जाता है। दो सब्जेक्ट हम कवर करते हैं, रीजनिंग और क्वांट्स। और जैसे मैंने कहा 1750 using the code V T twenty, V T twenty आपको कोड लगाना पड़ेगा, उसके बाद आपको मिलेगा। बाकी इसके रिगार्डिंग आपके मन में कोई डाउट हो गया सर परचेज करने से पहले, या फिर हमें ये नहीं लेना कुछ और लेना है, या फिर आप प्रिपरेशन के रिगार्डिंग कुछ मेरे से जानना चाहते हो पर्सनली, तो मैंने अपने टेलीग्राम आईडी भी नीचे दी है डिस्क्रिप्शन में, मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, तो आप वहाँ पर मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। Now that's all for today session. Radhe Radhe.